नौजवान दोस्तों, कुछ बातें आपके साथ भी तो मैं करना चाहता हूँ। मुझे कभी-कभी चिंता हो रही है कि हमारी युवा पीढ़ी में कई लोगों को कंफर्ट ज़ोन में ही ज़िंदगी गुजारने में मज़ा आती है। माँबाप भी बड़े एक रक्षात्मक अवस्था में ही उनको लालन पालन करते हैं। कुछ दूसरे एक्सट्रीम भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर कंफर्ट ज़ोन वाला नज़र आता है। अब परीक्षाएँ समाप्त हो चुकी हैं, वैकेशन का मज़ा लेने के लिए योजनाएँ बन चुकी होगी। समर वैकेशन गर्मियाँ होने के बाद भी ज़रा अच्छा लगता है। लेकिन मैं एक मित्र के रूप में आपका वैकेशन कैसा जाए, कुछ बातें करना चाहता हूँ। मुझे विश्वास है कुछ लोग ज़रूर प्रयोग करेंगे और मुझे बताएँगे भी। क्या आप वैकेशन के इस समय का उपयोग, मैं तीन सुझाव देता हूँ, उसमें से तीनों करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन तीन में से एक करने का प्रयास करें। ये देखें कि न्यू एक्सपीरियंस हो, प्रयास करें कि न्यू स्किल का अवसर लें, कोशिश करें कि जिसके विषय में न कभी सुना है, न देखा है, न सोचा है, न जानते हैं, फिर भी वहाँ जाने का मन करता है और चले जाएँ। New places, new experiences, new skills. कभी कभार किसी चीज़ को टीवी पर देखना या किताब में पढ़ना या परिचितों से सुनना और उसी चीज़ को स्वयं अनुभव करना, तो दोनों में आसमान ज़मीन का अंतर होता है। मैं आपसे आग्रह करूँगा इस वैकेशन में जहाँ भी आपकी जिज्ञासा है उसे जानने के लिए कोशिश कीजिए, नया एक्सपेरिमेंट कीजिए। एक्सपेरिमेंट पॉजिटिव हो, थोड़ा कंफर्ट ज़ोन से बाहर ले जाने वाला हो। हम मध्यम वर्गीय परिवार के हैं, सुखी परिवार के हैं। क्या दोस्तों कभी मन करता है कि रिजर्वेशन किए बिना रेलवे के सेकंड क्लास में टिकट लेकर के चढ़ जाएँ, कम से कम 24 घंटे की सफ़र करें, क्या अनुभव आता है? उन पैसेंजरों की बातें क्या है, वो स्टेशन पे उतर के क्या करते हैं? शायद साल भर में जो सीख नहीं पाते हैं उस 24 घंटे की विदाउट रिजर्वेशन वाली भीड़ भाड़ वाली ट्रेन में सोने को भी न मिले, खड़े खड़े जाना पड़े। कभी तो अनुभव कीजिए। मैं ये नहीं कहता हूँ बार बार करिए, एक आध बार तो करिए। शाम का समय हो, अपना फुटबॉल लेकर के, वॉलीबॉल लेकर के या कोई भी खेलकूद का साधन लेकर के तद्दन गरीब बस्ती में चले जाएँ, उन गरीब बालकों के साथ खुद खेलिए। आप देखिए, शायद ज़िंदगी में खेल का आनंद पहले कभी नहीं मिला होगा, ऐसा आपको मिलेगा। समाज में इस प्रकार की ज़िंदगी गुजारने वाले बच्चों को जब आपके साथ खेलने का अवसर मिलेगा, आपने सोचा है उनके जीवन में कितना बड़ा बदलाव आएगा? और मैं विश्वास करता हूँ एक बार जाएँगे, बार बार जाने का मन कर जाएगा। ये अनुभव आपको बहुत कुछ सिखाएगा।
कई वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशंस सेवा के काम करते रहते हैं। आप तो गूगल गुरु से जुड़े हुए हैं, उस पर ढूंढिए, किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के साथ 15 दिन 20 दिन के लिए जुड़ जाइए, चले जाइए, जंगलों में चले जाइए। कभीकभी बहुत समर कैंप लगते हैं, पर्सनालिटी Development के लगते हैं, कई प्रकार के Vikas के लिए लगते हैं, उसमें शरीक हो सकते हैं। लेकिन साथसाथ कभी आपको लगता है कि आपने ऐसे समर कैंप किए हो, पर्सनालिटी Development का कोर्स किया हो, आप बिना पैसे लिए समाज के उन लोगों के पास पहुंचे जिनको ऐसा अवसर नहीं है, और जो आपने सिखाया उनको सिखाएं। कैसे किया जा सकता है, आप उनको सिखा सकते हैं।